अक्षे कुमार और करीना कपूर खान के फिल्म गुड निउस का च्वेलर रिलीज हो गया है जो की दर्शकों को खुब पसंद आ रहा है सोचल मीडिया पर फिल्म को लेकर तरह तरह के मीम्स आ चुके हैं अब ट्वीटर पर अक्षे कुमार और सल्मान खान के फैंस के बीच ट्वीट वार छिट गई है दरसल सल्मान खान और अक्षे कुमार के फैंस इसको लेकर भिड रहे हैं चलिए दिखाते हैं आपको ऐसे ही कुछ ट्वीट हिलेरियस, can't stop laughing, clearly one of the best trailer of 2019 Get ready for the biggest surprise of the year, here is the Physics की मारते मारते बायलोजी की मारती, Jack Canada Totally a shit trailer of good news, old concept and brain tickling name of comedy They're going to show us again and again, इस तरह के हजार फिल में बन चुकी है, totally shit Akshi Kumar's haters' current situation after watching good news trailer and realizing that Hetrick of 200 crore will be made in a year, good news trailer ने सब को हिला डाला Good news trailer, Akshay might be the king of comedy, but still he can't make audience laugh as much as bhai does during his emotional scenes That is why bhai tarts did not like the trailer Good news trailer पहले ही बोला था, किसी youngster को ले ले, Akshay Kumar जैसे चिंदी स्टार को लेगा, तो paid likes और views ही करवाने पड़ेंगे तो देखा आपने, good news की trailer को लेकर सलमान और Akshay के fans आपस में ही भिड़ गए हैं जिसके चलते सोशल मीडिया पर खुब ववाल हुआ बतारेंगे फिल्म में अक्षय करीना के अलावा किया रादवानी और दिलजीत दो सांच भी हैं ये फिल्म शूटिंग के शुरुआत सही काफी चर्चाओं में बनी हुई है इसके फ़नी पोस्टर्स भी लोगों को काफी पसंद आ रही है फिल्म में दिखाया गया है कि कैसे IVF से बच्चे पैदा करने के चलते वो कपल्स की लाइफ में इस फिल्म्स बदल जाने से गड़बडी शुरू होती है इस चीज को लेका फिल्म के डारेक्टर राज मेहता ने एक कॉमडी फिल्म बनाई है जिसमें कॉमडी के साथ साथ एक सोशल मेसेज भी दिया गया है बता दें कि ये फिल्म इस साल 27 दिसंबर को रिलीस होगी वैसे आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटिट है हमें कमेंट करके सरूर पताएं और बॉलिवूर से चुड़ी तमाम ख़बर को जानने के लिए आप हमारे साथ बने रहीए सवाल पहले करन जी से तो अपने कहा था कि गुद्धन पीछे कहानी एड़ डवल्यू तो प्लीज शेयर बहुत शेयर बहुत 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 साल पहले यह एक जो इनहरेंट सूपरस्टिशन था और हमेशा रहता भी है हम लोगो की दुनिया में क्रेटिव दुनिया में तो मेरा एक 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 सूपरस्टिशन मेरा भी था के अलफबेट से फिर कुछ ऐसे रिलीज हुए फिल्म के साथ जिसमें करीना कपूर भी थी एक ऐसी फिल्म में जो जयादा नहीं चली तो मुझे लगा के यह के एक अक्ष so and it was no, you are blaming Akshay? no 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 it's you, ok alright so he along with Azeem Dayani who is the curator of music in this film they both came very paranoid and asked me they could call the film A good news so I just said A good news is not incorrect English you don't have a good news it's good news so they said then we'll have to change the spelling and I realised it's his first outing Azeem is a very passionate young man and I felt that कल को कुछ गलत हो गया, they'll blame it on me and the spelling. So I said, please change it and they decided to call it N-E-W-W-Z. Personally, it's rather ridiculous but it's actually, everyone has learned to accept it and really envelop it. So, well done Raj, thank you. And in fact, we're going to make sure that you change the spelling of all our films. And if this film does well, then you'll be the spell man at Dharma. Okay, Akshay Paji, Kareena and Kiara, आपसे सवाल है कि this is the, if I'm not wrong, please correct me, this is your first attempt to have a slice of life comedy with that comedy of errors wala script. मतलब ये जो फिल्म है, so what was your first reaction when you got the script? मतलब, Diljit Paji has done Mukhtar Chadda and other films which has a slice of life comedy kind of stuff. But what was your first reaction? इसे बोलता, किसको पूछ रहा है? आप तीनों से? तीनों से? आप जी. Okay, मुझे बहुत अच्छा लगा था, I still remember कारण ये मुझे एक कहानी सुनानी लाए थे, तो ये मेरे घर पर आयो थे, इनोंने कहानी सुनाई, और करीब देर पहुने दो गंटे की निरेशन दी, और मैंने का बहुत अच्छी कहानी है, और क्या बना रहा है, फिर एक चोटी फिल्म बना रहा हूं गूद नियूस करके, उसकी कहानी कहानी है, फिर उनोंने करीब दो मिनिट सुनाई बहुत अच्छानी बहुत बनाते हैं, तो फिर उसके बाद ये मुझे स्लाइस अफ लाइफ वाली कहानी जो है, मुझे बहुत बहुत मजाया इस कहानी के अंदर, और मैं सच बता हूं, तो ये ऐसा हादसा कही हुआ भी है, जो आपने लेखा ट्रेलर अभी, ये कही हुआ भी है, और उसको लेके इसको पिरोया गया है. Kareena Ji and Kiara, your inputs. When actually Raj narrated the film, I personally thought I was perfect for the part. I, yeah, that's the truth, I thought that I really wanted to, you know, do the film, it was funny, it was, I couldn't stop laughing, and I, yeah, I said that why not, I mean of course it's a production house that I trust beyond, and yeah, I was like why not, it's a whole package is great, actually Akshay was not on board at that time, I was the first one that came on board, I didn't know who the rest of the cast was, but I said yeah, I want to trust Raj and let's just do it, and I think it's quite funny. I was rolling on the floor laughing when he narrated it to me, and I was the last one on board, so I knew all three of them were on board, and I was like this is a huge opportunity for me, to work with all of them, this is my first film with Dharma, so that itself was a big moment for me, and yeah, I mean for me, like Karansa said, I'm the junior most here, and there's so much to learn, it's a character that Raj has given me, which he really worked with me on this one, and I really hope you guys like it. I love the way I become sir only on this stage. Like, drop it babe. Diljeet actually, very exciting, because I remember speaking to him, and I think when he heard that, you know, he heard the ensemble, I think immediately kind of it excited him, and I think he kind of like, like was agreeable to be on the film, as soon as I think he heard the cast, and then of course he heard the narration, and Raj narrated. तो प्याद्शिद्शिट्ट्ट। शॉच्छ प्याद्शिद्शिट्ट। आपको दिलजीत। तो अजगा आपको दिल जिए? तो मैं सुनने के लिए चला गया था. तो वो उसमें नहीं था. अगर आप अगर आप करते तो शायद यह खुशी-खुशी यह नहीं कहबादी, वो फिल्म अगर आप करते तो कुछ हम बताएंगे नहीं कौन सी फिल्पी हो, लेकिन हाँ. Thank you, thank you sir. Namaskar, मैं रेखा खान नवभारत टाइम से हैं, सबसे पहले मैं आप सब लोगों को बहुत सारी मुबारक बात देना चाहूंगी, बहुत ही कमाल का ट्रेलर है, और बहुत मज़ा आया देखके, दो दो तीन तिन बार भी हम देख सकते हैं, यह सवाल मेरा आप सभी लोगों से है हम हमेशे जब भी गुड निउस की बात करते हैं, तो यह होता है कि घर में कुछ कोई, मतलब कोई बेबी आने वाला है या इस तरह की बात होती कि क्या यार कोई गुड निउस है, लेकिन मेरा सवाल आप लोगों से यह है कि इसके अलावा आप लोगों के लिए गुड लेकिन हो सकती है गुड निउस की. क्या करन आपके लिए क्या गुड निउस हो सकती है? When his parcels of his shopping reach his door. यह मैं सभी से जाना चाहूंगे. मुझे लगता है कि गुद्ण न्यूस की जो गुद्ण नियादा एश्टी नियूस की जो पूर नियूस की जो जाता है that news with that much joy ever. मुझे लगता है कि हमेशा किस के बाद कुछ बुरा ही होने वाला है. I'm a little bit of a cynic like that. लेकिन गुद नुज का माँ बहुत सारी हो सकते हैं. मुझे तो गुद नुज यह होता है, जब एक अक्टर कम प्राइस फिमिल कर दे, सबसे बड़ा नुज वो है. और वो गुद नुज अक्षे ने मुझे आज तक नहीं दिया. करीन, आपके लिए क्या हो सकती है गुद नुज? I can't beat that answer, so I don't think we should answer this question. और अक्षे आपके लिए? मेरे लिए मैं तो bad news में भी good news ढूंदता हूँ. So, मैं एक बहुत ही positive किसम का इंसान हूँ, तो मुझे कुछ भी चीज आप दे दो, मैं उसके अंदर एक good news निकाल के शोड़ूँगा. And कियारा आपके लिए? Really, nobody can be this answer now. Right now, I think, every time I sign a good film that I'm excited about. Great. And Karan, एक सवाल मेरा आप से, एक और सवाल है, कि इस फिल्म को बनाने के पीछे आपकी क्या सोच थी? कि ये सही बात है कि, cinema जो है, वो entertainment को ही, मतलब पहला तो उसका उदेश्य entertainment को पूरा करना ही होना चाहिए. तो क्या इसके पीछे था, इसके पीछे आपकी सोच क्या थी? कि एक फिल्गुड वाली movie दें या और कुछ आप सोच रहे थे? I was actually, मैं जैसे Akshay ने कहा कि हम एक छोटी फिल्म बना रहे थे, मैं हमेशा रिशिकेश मुकरजी साहब जो बनाते थे, तो मैं हमेशा ये चाहती ही, कि हम धर्मा प्रडक्शन में ऐसी फिल्म बनाएं, तो जब बी एक एक फिल्म में बनाएं, और एक फिल्गूड वाली फैक्टर हो फिल्म में. आज तक अच्छी धर्मा ने उस किसम की फिल्म नहीं बनाई, जैसे यह है, जैसे अच्छी मुकरजी, तो जब मैं अक्षे के घर गया, तो मैं एक बड़ी स्क्रिप्ट वाली फिल्म में आखे गया, फिकस ये अ मेगा मूवी स्टार, और ये जिस्ट फिल के अक्षे में खासियत है, लिए, जैसे एक तो आफानîne, जैसे वह क्भी स्केल्न शुःगाया कुष मैं। जैसे यह चैल्नाय थे हाँ, जब मैं शुआ करुषम के अव us. फिलिए प्रपर रखने शुआ की एवाए ऐममोर्यान थे करे अवाब के दूए वह हो है।